सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं boat wave beat smart watch को आप कैसे स्मार्टफोन से कनेक्ट करोगे एंड कंप्लीट कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। एक एक फंक्शंस, वॉच फेसेस चेंज करना, आपको ना खुद का फोटो सेट करना, कंप्लीट इसको कनेक्ट एंड यूज आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल कर दो सब्सक्राइब एंड वीडियो कर दो लाइक। सो चलिए ले चलता हूँ फटाफट आपको एंड इसकी कंप्लीट सेटअप एंड कनेक्ट कैसे करना है सब कुछ बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। सो चलिए फटाफट हम बात करते हैं कैसे इसको आप कनेक्ट करके कंप्लीट आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, सबसे पहले हम स्मार्ट वॉच को जो है ऑन कर लेते हैं। सो, यहाँ से हम स्मार्ट वॉच को यहाँ से प्रेस करके रखते हैं। सो बटन प्रेस करके रखना है, कुछ इस तरीके से हमारा स्मार्ट वॉच जो है ऑन होगा। सो, देख सकते हो स्मार्ट वॉच काफ़ी क्विक ऑन हो जाता है। देख सकते हो स्मार्ट वॉच जो है हमारा ऑन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, सिंपली मैं बताता हूँ। आपको स्मार्टफोन में जाना है एंड आपको जो है प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करना है एंड यहाँ से आपको सर्च करना है बोट क्रेस्ट, ठीक है। आप देख सकते हो बोट क्रेस्ट या क्रेस्ट जो भी बोल लो, इस एप्लीकेशन को सर्च करना है। ये देख सकते हो कुछ ऐसा एप्लीकेशन आएगा, इसको आपको इंस्टॉल करने ला है, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल करके रखा है एंड अब आप इसको ओपन करना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो बोट क्रेस्ट आ गया है, इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। आपको ध्यान रखना है कि स्मार्ट वॉच भी जो है आपका ऑन होना चाहिए, ठीक है। स्मार्ट वॉच भी आपका ऑन होना चाहिए। स्मार्ट वॉच हमारा ऑन है। यहाँ से देख सकते हो नेक्स्ट करना है एंड फिर से जो है ओके कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऑप्शन आएगा, यहाँ पे डिसेबल बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, इसको आपको ऑन कर देना है, ठीक है। यहाँ पे ऑलो कर देना है, ये चीज़ आपको कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ से जो है डन कर देना है। देख सकते हो डन का ऑप्शन है, सो मैंने डन कर दिया है। यहाँ से आपको स्किप कर देना है, ठीक है। स्किप का ऑप्शन देख सकते हो, स्किप कर देना है। उसके बाद यहाँ से एक और इसमें सिस्टम आ गया है, आपको अपना स्मार्टफोन का नंबर, फ़ोन नंबर डाल के एंड सिंपली इसको जो है ओटीपी से वेरीफाई कर लेना है। तो मैं इसको कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस जो है बताता हूँ। सो देख सकते हो ओटीपी डाल के हमने सबमिट कर दिया है एंड नेक्स्ट स्टेप जो है वो है साइन अप विथ गूगल। तो यहाँ पे साइन अप विथ गूगल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका गूगल अकाउंट आएगा, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है एंड सिलेक्ट करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देख सकते हो ऑटोमेटिक नेम एंड जो है फोटो सेट हो गया है, यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हो। यहाँ सबमिट कर देता हूँ एंड सबमिट करने के बाद ये सारी चीज़ें जो है आपको कर लेना है। यहाँ से मैं थोड़ी सी ब्राइटनेस इसका इंक्रीज कर देता हूँ, ओके। सो ये सारी चीज़ें आपको सेट करना चाहो तो कर सक कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे मेल सिलेक्ट कर लेना है, सबमिट कर देना है। यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ से अपना हाइट सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ से अपना जो है वेट सिलेक्ट कर लेना है। ये सारी चीज़ें अगर आप करना चाहो कर सकते हो। यहाँ से आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ से देख सकते हो ये बोल रहा है welcome to boat and please keep your watch nearby for connecting and click next. Smart watch जो है आपका अपने पास में होना चाहिए, देख लेना है। तो हमारा स्मार्ट वॉच स्मार्टफोन के पास है। एंड सेकंड में बोल रहा है कि लोकेशन आपका ऑन होना चाहिए एंड ब्लूटूथ जो है वो भी ऑन होना चाहिए। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं, हमारा देख सकते हो यहाँ पे ब्लूटूथ ऑफ है, इसको ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा लोकेशन है, लोकेशन भी ऑफ है, इसको भी ऑन कर लेते हैं। सो अभी हमारा ब्लूटूथ एंड लोकेशन दोनों ही ऑन हो गए हैं। उसके बाद हमें करना है नेक्स्ट। तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देते हैं। यहाँ से एक allow while using the app कर देना है, ठीक है, ऑलो कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमारा स्मार्ट वॉच सिलेक्ट करना है, कौन सा स्मार्ट वॉच है, तो हमारा है boat wave beat. तो वेव बीट हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है, boat wave beat. तो यहाँ से हम नीचे आते हैं, यहाँ से नीचे आते हैं, नीचे आते हैं, नीचे आते हैं। देख सकते हो यहाँ पे हमारा स्मार्ट वॉच आ गया है वेव बीट, ठीक है, वेव बीट करके स्मार्ट वॉच है हमारा। इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हो अवेलेबल डिवाइसेस सर्चिंग जो है स्टार्ट हो चुका है एंड हमारा डिवाइस भी जो है स्मार्ट वॉच जो है वो ऑन है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो स्मार्ट वॉच ऑन होना चाहिए, देख सकते हो यहाँ पे आ गया है वेव बीट करके। इस पर हमें क्लिक करना है सिंपली। इस पर क्लिक करेंगे हम, पेयरिंग जो है स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो पेयर हो रहा है अभी स्मार्ट वॉच स्मार्टफोन पे, यहाँ पे सक्सेसफुली पेयर हो गया है। स्मार्ट वॉच में भी नोटिफिकेशन आ गया है पेयरिंग सक्सेसफुल। यहाँ से हमें उसके बाद नेक्स्ट कर देना है एंड नेक्स्ट करने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आता है आपको, जो है यहाँ पे थोड़ा लोडिंग होगा एंड फाइनली इस तरीके से जो है हमारा कनेक्ट हो गया है स्मार्ट वॉच। एंड फिलहाल आगे आपको बताता हूँ इसके फीचर्स कैसे कैसे यूज़ कर सकते हो एंड और क्या क्या इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है जो आपको करने चाहिए। यहाँ पे गोल्स वगैरह आप सिंपली सेट कर सकते हो, यहाँ पे मैं डन करता हूँ। एंड क्या क्या आप इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आप करने चाहिए एंड और भी फीचर्स कैसे वर्क करते हैं। तो अभी हम स्मार्टफोन को रखते हैं साइड में, हमारा स्मार्ट वॉच जो है स्मार्टफोन से कनेक्ट हो चुका है। अब आपको पहले बात करता हूँ स्मार्टफोन में मिलने वाले फीचर्स को आप कैसे यूज़ कर सकते हो। तो स्मार्ट वॉच में मिलने वाले फीचर्स को आप कैसे यूज़ कर सकते हो, तो कुछ इस तरीके से देख सकते हो इंटरफेस है हमारे स्मार्ट वॉच का, हम ऑन करते हैं तो उसके बाद अगर हम क्लिक करके रखते हैं इस पर, then जो है आप देख सकते हो यहाँ से आप वॉच फेसेस भी जो है चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से सिंपली। इसका यूआई जो है काफ़ी फास्ट है, काफ़ी स्मूथ वर्क करता है। तो कुछ इस तरीके से वॉच फेसेस आप चेंज कर सकते हो। साथ ही बात करें अगर आप इस तर, इस तरफ अगर स्क्रॉल कर सकते हो तो यहाँ पे नोटिफिकेशंस वगैरह जो भी आएंगे वो यहाँ पे दिखेंगे। ऑल्सो कॉल्स के भी नोटिफिकेशंस या फिर मिस कॉल हो गया वो भी यहाँ पे शो होगा एंड सोशल मीडिया का भी। एंड अगर आप सबसे नीचे लास्ट में स्क्रॉल करोगे then वहाँ से डिलीट ऑल पे क्लिक करके आप सभी नोटिफिकेशंस को डिलीट भी कर सकते हो। एंड कॉल्स वगैरह जब आएगा तो आप कॉल्स को या तो म्यूट कर सकते हो या रिजेक्ट कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगा, आप अगर म्यूट करते हो then सिर्फ स्मार्ट वॉच से ही म्यूट होता है, आपके स्मार्टफोन भी म्यूट नहीं होता है। सो ये चीज़ थोड़ा और इम्प्रूव होना चाहिए था, क्योंकि हम स्मार्ट वॉच से म्यूट करें तो स्मार्टफोन में भी म्यूट हो जाना चाहिए। तो ये चीज़ इसमें नहीं है। अगर आप स्मार्ट वॉच में म्यूट करोगे तो ओनली स्मार्ट वॉच में ही म्यूट होगा, बाकी आप रिजेक्ट करोगे तो रिजेक्ट हो जाएगा स्मार्टफोन से भी और स्मार्ट वॉच से भी।
एंड इसी के साथ इधर स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ से आप म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हो। एंड म्यूजिक जैसे वॉल्यूम कम ज़्यादा करना, म्यूजिक चेंज करना, प्ले पॉज करना, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो स्लीप मॉनिटरिंग, यहाँ पे स्लीप मॉनिटरिंग आप देख सकते हो। यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटरिंग देखने के लिए मिल जाता है। एंड काफ़ी अच्छे एक्यूरेट है, इनको जो है एक आप अंदाज़ा लेने के लिए यूज़ कर सकते हो हेल्थ फीचर्स की। यहाँ पे देख सकते हो S P O two monitoring देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको steps count, distance count and calories count जैसा फीचर्स भी देखने के लिए मिल जाता है। एंड सिंपली हम फिर आ गए। एंड उसके बाद हम स्क्रॉल करें डाउन तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऐसे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ से अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप D N D mode activate कर सकते हो। यहाँ पे अगर क्लिक करते हो तो D N D mode activate हो जाएगा इसको। तो then जो है आप नोटिफिकेशन वगैरह कोई भी स्मार्ट वॉच पे नहीं शो होगा। इसको आप बेसिकली मीटिंग वगैरह के समय यूज़ कर सकते हो। साथ ही बात करते हो यहाँ पे अलार्म भी जो है आप स्मार्ट वॉच से ही सेट कर सकते हो, जो ही काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे क्लिक करके आपको प्लस पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको टाइम सिलेक्ट करना है, आप कब अलार्म सेट करना चाहते हो। यहाँ से आपको आवर्स एंड यहाँ पे आपको आवर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ से देख सकते हो मिनट सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पे जो है आपको आवर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करना है आपको, नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे वंस, यहाँ पे आप टाइम भी सेट कर सकते हो, कब कब वो जो है रिंग होना चाहिए अलार्म का, आप डे भी सेट कर सकते हो, ओके कर देना है। Then जो है देख सकते हो अलार्म सेट हो जाएगा। और भी अलार्म चाहो तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके आप ऐड कर सकते हो। ये काफ़ी चीज़ें, काफ़ी अच्छी चीज़ है जो कि आप स्मार्ट वॉच से ही अलार्म सेट कर सकते हो। यहाँ पे फाइंड my phone का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप मैं इस पर क्लिक करता हूँ आप देख सकते हो मेरा फ़ोन जो है वो फाउंडिंग योर फ़ोन, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा फ़ोन जो है वो वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन वाइब्रेट होना स्टार्ट हो गया था। तो कुछ इस तरीके से फाउंड my phone का ये फीचर का आप यूज़ कर सकते हो। साथ ही बात करें तो यहाँ से देख सकते हो आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। क्लिक करते हो तो ब्राइटनेस यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। सो यहाँ से थोड़ा सा ग्लिच आ गया था। यहाँ से आप ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसे कि ये देख सकते हो ब्राइटनेस ज़्यादा हो गया एंड इस तरीके से आप ब्राइटनेस को कम कर सकते हो। सो काफ़ी अच्छा है, यहाँ से क्लिक करके आप ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो इजीली। एंड यहाँ से एक सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ से आप डायरेक्ट सेटिंग पे जा सकते हो। इससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, अगर आप स्क्रॉल अप करते हो then यहाँ पे काफ़ी सारी एक्टिविटीज़, यहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड जो है आप सिलेक्ट कर सकते हो। ऑल्सो इसमें एक्टिविटी रिकॉर्ड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। हार्ट रेट मॉनिटरिंग यहाँ से भी आप कर सकते हो, S P O two monitoring, sleep monitoring, यहाँ पे ब्रीथ एक्सरसाइज कर सकते हो, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड बात करें तो नोटिफिकेशन यहाँ से भी आप देख सकते हो। साथ ही में स्टॉप वॉच यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। स्टॉप वॉच कुछ इस तरीके से जो है आप यूज़ कर सकते हो। इसके साथ बात करें तो टाइमर भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। एक मिनट का सेट करोगे तो टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से प्ले कर देना है। सो देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप टाइमर भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, जो एक काफ़ी अच्छी चीज़ है एंड काफ़ी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता ही है। एंड बात करें तो अलार्म भी जो है आप यहाँ से सेट कर सकते हो, जैसे यहाँ से फ्लैश लाइट देख सकते हो कुछ इस तरीके का। अगर आप काफ़ी लो लाइट में हो, काफ़ी अंधेरे में तो, तो अच्छा खासा ये काम कर देगा। एंड इसी के साथ बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो camera control and music control जैसा फीचर भी आपको देखने के लिए मिल जाता है।
इसी के साथ अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो फाइंड my phone का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस तरीके का। इसी के साथ अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। ये सेटिंग आप यहाँ से भी जा सकते हो या फिर आप यहाँ से क्लिक करके यहाँ से भी जा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से मैं, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में यहाँ पे देख सकते हो वॉच फेसेस आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, यहाँ से भी। ऑल्सो इसमें स्क्रीन स्लीप का ये ऑप्शन है, यहाँ से आप काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। ये कब स्क्रीन आपका बंद होना चाहिए, जैसे अब अभी आपने देखा मेरा बार बार स्क्रीन जो है बंद हो जा रहा था स्मार्ट वॉच का। अगर मैं ये टाइमर को बढ़ा दूंगा, यहाँ से अगर मैं जितना बढ़ा दूंगा उतने सेकेंड पे जो है ये स्मार्ट वॉच ऑफ होगा। यहाँ पे यस कर देता हूँ, देख सकते हो। ये हालांकि बैटरी कंजप्शन थोड़ा आपका इंक्रीज़ हो जाएगा, बैटरी थोड़ा ज़्यादा लेगा, बट देख सकते हो अगर मैं ऐसे स्मार्ट वॉच को रखता हूँ तो ये पंद्रह सेकंड बाद ही बंद होगा, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पे वाइब्रेशन की इंटेंसिटी जो है स्ट्रॉन्ग, सॉफ्ट या वाइब्रेशन नहीं करना है, वो चीज़ आप एडजस्ट कर सकते हो, जो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। डू नॉट डिस्टर्ब मोड यहाँ से भी ऑन कर सकते हो। यहाँ से आप सिस्टम का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर अगर आप क्लिक करते हो देन आप यहाँ से restart, power off and factory reset भी कर सकते हो। तो कभी कभार ऐसा प्रॉब्लम आता है कि हमारा डिवाइस नहीं सो रहा है, शो हो रहा है, स्मार्टफोन में कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो आपको फैक्ट्री रीसेट कर लेना है एक बार, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड ऐप पे क्लिक करना है, यहाँ से आप स्कैनिंग करके एंड ऐप को जो है डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे अबाउट में आप अपना स्मार्ट वॉच देख सकते हो। सो ये चीज़ें हो गई जो आप स्मार्टफोन से यूज़ कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको बैटरी परसेंटेज, बैटरी लेवल जो है देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं एंड एक और चीज़ है इस स्मार्ट वॉच में, अगर आप इसको चार्जिंग में लगाते हो देन जो है चार्जिंग होते समय भी ये टाइम शो करता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब बात करें अगर ये आप इसको फर्स्ट टाइम में ले रहे हो तो आप इसको एक बार आधे से एक घंटे के लिए, एक घंटे के लिए चार्जिंग में लगा के छोड़ दो, ठीक है। एंड फर्स्ट टाइम अगर आप यूज़ कर रहे हो तो। अब बात करते हैं स्मार्टफोन से क्या क्या फीचर्स है जिसको आप कैसे कैसे यूज़ कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके का ऐप का इंटरफेस आता है, यहाँ से देख सकते हो हमारा smartphone connect, smart watch connected है। अगर देखना है स्मार्ट वॉच कनेक्टेड है या नहीं है या कितना परसेंट चार्ज है, तो आपको कॉर्नर में देख सकते हो एक स्मार्ट वॉच का साइन बना हुआ है, इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे शो हो जाएगा, देख सकते हो your wave beat watch is connected and battery percentage show हो रहा है। तो ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पे देख सकते हो स्टेप्स, स्टेप्स यहाँ पे देख जाएंगे, calories, distance, heart rate, S P O two, यहाँ पे भी जो है ये सब चीज़ें देख सकते हो। अगर ये सब चीज़ों को आप डिटेल में देखना चाहोगे तो यहाँ पे कॉर्नर में एक है, यहाँ पे अगर आपको क्लिक करते हो तो ये सभी चीज़ें जैसे कि स्टेप्स आपने कब कितने चले हैं वो सब, कैलोरीज एंड किलोमीटर कितने कवर किए हैं, हार्ट रेट मॉनिटरिंग कब कितना था, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिटेल में आप देख सकते हो। अब बात करते हैं तो अब आगे और भी फीचर्स आप इसके कैसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो एक सेटिंग का बटन, बटन है, लास्ट में अगर आप क्लिक करते हो सेटिंग में आ जाते हो। यहाँ से माई प्रोफाइल आप मैनेज कर सकते हो, क्या वेट है एंड आपकी जो भी है, तो यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हो अपनी प्रोफाइल। इसके साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो वेव बीट का फीच-, वेव बीट फीचर्स करके एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से वॉच फेसेस का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से देख सकते हो काफ़ी सारे वॉच फेसेस ये हमारे सिस्टम के हैं जो हमारे वॉच फेसेस में है, वॉच में है। यहाँ से देख सकते हो क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस है ये, यहाँ से काफ़ी सारे वॉच फेसेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं।
काफ़ी सारे अलग अलग तरीके के स्मार्ट वॉच पे जो है वॉच फेसेस यहाँ से मिल जाते हैं ऑप्शन जो कि आप सेट कर सकते हो। सो ये क्या पे सिंपली मैं आपको सेट करके दिखा दूँ तो यहाँ पे देख सकते हो अगर हम इसको सेट करते हैं सो यहाँ पे आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर हमने क्लिक कर दिया है, देख रहे हो यहाँ कुछ इस तरीके से स्मार्ट वॉच पे शो होगा, ये भी शो हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे अपडेटिंग वॉच फेसेस देख सकते हो, ये होना स्टार्ट हो गया है। एंड यहाँ पे कुछ ही सेकंडों में, कुछ ही मिनटों में जो है आपका ये वॉच फेसेस अपडेट हो जाता है। हालांकि टू मिनट्स यहाँ पे लिखा हुआ है, बट ये कुछ ही सेकंड या मिनट्सों में जो है ये, ये अपडेट हो जाता है। देख सकते हो कुछ इस तरीके से अपडेट हो गया है। अब बात करते हैं और भी चीज़ें कैसे आप यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे देख सकते हो वॉच फेसेस, अब ये क्लाउड बेस्ड तो आपने सेट कर ही लिया, बट खुद का फोटो वगैरह कैसे सेट कर पाओगे, तो यहाँ पे आना है आपको। एंड यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ से आपको फ़ोटो पे क्लिक करना है, ठीक है, फ़ोटो पे क्लिक करना है। फ़ोटो पे क्लिक करोगे आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको अपना फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, यहाँ से मैं गैलरी में चले जाता हूँ एंड गैलरी में से अपना फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। एंड फोटो जो भी आप सेट करना चाहते हैं एंड यहाँ से जो आप एडजस्ट भी कर सकते हो। सो मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ एंड सिंपली यहाँ पे राइट पे क्लिक करना है, कॉर्नर में देख सकते हो राइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हो कुछ ऐसा शो होगा एंड यहाँ से आप टेक्स्ट का जो टाइमिंग का है उसका आप कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हो। सो मैं वाइट रखता हूँ एंड उसके बाद अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करोगे तो देख सकते हो ये अपडेटिंग डाउनलोडिंग इसमें शो होगा एंड इसमें जो है अपडेटिंग वॉच फेसेस शो होगा एंड ये अपडेट होना जो है स्टार्ट हो जाएगा। सो देख सकते हो ये हंड्रेड परसेंट होते ही हमारा जो ये फोटो है ये स्मार्ट वॉच पे सेट हो जाएगा। देख सकते हो कुछ इस तरीके से काफ़ी ईजिली जो है वॉच फेसेस आप इसका कुछ इसी तरीके से चेंज कर सकते हो। सो ये होगा वॉच फेसेस कैसे आप चेंज कर सकते हो। इसमें आप रिमाइंडर जो है से, से, सेट कर सकते हो, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। कुछ इस तरीके से आप रिमाइंडर यहाँ पे सेट कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो अलार्म यहाँ से भी आप सेट कर सकते हो। नोटिफिकेशन, ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सेटिंग आपको ज़रूर करना है। नोटिफिकेशन में क्लिक करना है, यहाँ से आपको कॉल नोटिफिकेशन को इनेबल कर देना है, यहाँ से आपको अलाउ कर देना है, यहाँ से भी आपको अलाउ कर देना है, फिर से अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक इंटरफेस खुलेगा, इसमें आपको बोट क्रिएस्ट एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ से अलो नोटिफिकेशन कर देना है, यहाँ से अलो कर देना है, ये चीज़ आपको कर देना है। फिर से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद एसएमएस नोटिफिकेशन इसको भी आपको एनेबल कर देना है, ऐप नोटिफिकेशन इसको भी एनेबल कर देना है एंड किस किस ऐप का आप नोटिफिकेशन चाहते हो उसको आपको एनेबल कर देना है यहाँ से कुछ इस तरीके से, जिस ऐप का भी नोटिफिकेशन स्मार्ट वॉच पे आप देखना चाहते हो। उसके बाद आपको एक बार सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे आप क्लिक करोगे तो कुछ नहीं होगा, यहाँ पे देख सकते हो सेटिंग सेव सक्सेसफुली ओके कर देना है एंड जो है सेव हो गया है। एंड अब कोई भी नोटिफिकेशन या फिर कॉल वगैरह आएगा तो स्मार्ट वॉच पे शो होगा, तो ये चीज़ आपको इंपॉर्टेंट है कर लेना है। ऑटो हार्ट रेट ट्रैकिंग कितने मिनट पे होना चाहिए वो फ्री समय जो है आप टाइम जो है सेट कर सकते हो। ऑल्सो फाइंड my watch पे अगर मैं क्लिक करता हूँ देख सकते हो वॉच जो है वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाएगा, आप देख सकते हो। स्टॉप करता हूँ तो स्टॉप हो जाएगा एंड फिर से अगर मैं क्लिक करूँगा तो फ़ोन वाइब्रेट होना देख सकते हो।
वाइब्रेट हो रहा है और वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाता है। सो, इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो एंड कंप्लीट फीचर्स जो है आपको मैंने बता दिया। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हो।
सो, आपने देखा कंप्लीट कैसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं एंड कैसे यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर कोई भी क्वेश्चन होगा तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हो। एंड I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद।